विश्वं दर्पण दृश्यमान नगरी तुल्यं निजांतर्गतं पश्यनात्मनि माया बहिर्बोधभूतं यथा निद्रया या साक्षात् कुरुते प्रबोध समये स्वात्मानम् एवाद्वयं तस्मै श्री गुरुमूर्तये नमः। इदं श्री दक्षिणामूर्तये। अच्छा, स्वयं शिव, शिव क्या है? शिव को जानना मतलब आप शिव को जान नहीं सकते हैं, शिव हो सकते हैं। कैसे? श्वेता श्वेतरोपनिषद है, उसमें एक मंत्र है, क्या? एको ही रुद्रो ना द्वितीयाय तस्थुर्य इमाम लोकान ईशत ईश निभि। मतलब जो इन सारे लोकों को अपनी शक्तियों के द्वारा व्यवस्थित कर रहा है वो कौन है? बोले एको ही रुद्रः, वो एक है, उसमें दो नहीं है, वो अकेला है। एक माने कैवल्य है, केवल है। संस्कृत में केवल और हिंदी में अकेला है। रुद्र माने रुदनम द्रवयति, जो संसार के सारे रोग को, शोक को, मोह को भगा देता है, है? उसका नाम रुद्र है। रुद्र माने ईश्वर है, ठीक है। इसको एक क्यों कहते हैं? क्यों कहते हैं? क्योंकि प्रमाणानि उपायश्च है महात्मानश्च द्वितीयाय न तस्थु। जितने उपाय या साधन हैं वे दूसरे की प्राप्ति के लिए हैं, ठीक है, दूसरे की प्राप्ति के लिए नहीं है, इसी की प्राप्ति के लिए हैं। सारे उपाय या कर्म किसके लिए हों? कि उस एक के लिए, उसकी प्राप्ति के लिए। वो परमात्मा जीव के लिए नहीं, जगत के लिए नहीं, अपने लिए ही परमात्मा है। परमात्मा की उपस्थिति स्वयं अपने आप के लिए है। वो परमात्मा बोले कहाँ रहता है, उससे कैसे मिले? तो बोला वो तुम्हारे हृदय में ही रहता है। अच्छा, वो करता क्या है? बोले विश्वा भुवनानि संसृज्य गोपः अंतकाले संचुकोच। संचुकोच मतलब संपूर्ण भुवनों की सृष्टि करके, ततश्च गोपाः मतलब उसके बाद एक बनकर सबका पालन करके अंतकाल आने पर सबको समेट लेता है। जैसे मकड़ी जाला बनाती है और बाद में निगल जाती है, ये सब करने के बाद भी वो सबसे जुदा है, अद्वितीय रहता है, मिलता नहीं है। श्री अभिनव गुप्त जो काश्मीरी शैवों शैवों के प्रमुख आचार्यों में से एक हैं, उन्होंने इस जगत को प्रतिबिंब माना है। क्या माना है? प्रतिबिंब। उन्होंने बिंब प्रतिबिंब सिद्धांत के अनुरूप समझा सम, समझाया है कि ये संपूर्ण जगत शिव का प्रतिबिंब है। जैसे आप शीशे में अपना चेहरा देखते हैं, अगर कोई शीशे को, को पत्थर मारकर तोड़ दे तो प्रतिबिंब चेहरा भी खंड खंड प्रतीत होता है, ठीक है, होगा कि नहीं होगा? लेकिन वह जो आपका वास्तविक चेहरा है वो वैसे ही बिना खरोच के बना रहता है। ये सारा संसार, ये सारा जगत शुद्ध चेतन, प्योर कॉन्शियसनेस यानी शिव में प्रतिबिंबित है। शिव को जानना यानी शिव होना है, ठीक है। हम्म वे कहते हैं कि प्रतिबिंब होने पर भी ये प्रतिबिंब मिथ्या नहीं है, सत्य है। अतः जीव और ईश्वर का व्यवहारिक भेद सत्य है, ऐसा कश्मीरी शैव लोग कहते हैं, ठीक है। श्री अभिनव गुप्त जी ने एक तंत्र लोक नामक ग्रंथ लिखा है, हम्म, उसमें उन्होंने शक्ति और शक्तिमान का निरूपण किया है। वे निरूपण करते करते वहीं पहुंच गए जहां श्री आदि गुरु शंकराचार्य पहुंचते हैं, और कोई चारा नहीं है भाई, है। निरुपाधिक शुद्ध चेतन ब्रह्म है, शिव है। उस बिंब में जीव और ईश्वर के भेद का अवकाश ही नहीं है। जब आप शिवोहम कहते हैं या तो यहां जो एकत्व है वो बिंब मूलक है, प्रतिबिंब मूलक नहीं है। यदि अविद्या या माया को एक माना जाए तो निरुपाधिक ब्रह्म को ही ईश्वर कहेंगे। जब आप उपाधि का बाद कर देंगे तो अपने को बिंब रूप शिव ही अनुभव करने लगेंगे, है ना। तो यहां पर जीव ईश्वर का भेद मिट जाता है, यद्यपि व्यवहारता भेद बना रहता है। तो क्या हुआ? शिवोहम। ठीक है, आशा है आपको जरूर समझ में आया होगा, ठीक है, शिव का अर्थ, ठीक है। ओम शांति शांति शांति।